हलो दोस्तो कैसे हैं आप लोग आई होप आप सब लोग बड़ी आऊंगे दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे आई फ्लू की समझ्या के बारे में दोस्तो मैं ये पिछले दो-तिन दूरों से आई फ्लू की समझ्या को देख रहा हूं ये मु मैं आपको बताऊंगा कि यह जो आई फ्लू की समस्या है मैंने सोचा मुझे ही है लेकिन यह मेरे आसपर उसमें और लगबग जितने भी एरिया है मेरे यहां का आसपर सब को यह समस्या हो रही है तो मुझे लगा साइथ यह इस पर एक वीडियो बनाना चाहिए जिसके बारे मैं बता सकूं कि यह आई फ्लू की समस्या अगर आपको भी हो जाती है तो इसमें आप कौन सी मैडिसिन का इस्तमाल कर सकते हैं जिनसे आपको यह तुरंत रिलीफ मिल सके और यह आपकी जो आई फ्लू की समस्या है जो आपकों के रैडनेस या इचिंग वगरा है या जलन जो हो रही है वो खात्म हो सके तो चलिए दोस्तों मुझे यह समस्या थी तो मैंने इस पर वीडियो बनाने का एक सोचा क्योंकि मेरे चैनल पर 15-20 दिन करीब हो गए हैं वीडियो भी नहीं आ पा रहे हैं क्योंकि दोस्तों मेरे कुछ और काम पेंडिंग थे जो चल रहे हैं जो कि बहुत जादा जरूरी हैं जिसकी वजह से मैंने अभी यूटूब से दूरी थोड़े दुनों के लिए बना ली है लेकिन यह जो वीडियो बना रहा हूं यह मेरे कुछ समस्या थी तो मैंने सोचा यह बना दी जाए दोस्तों यह जब भी आपको यह समस्या होगी तो मैं ही समस्या आपकी पूरी तरह से हाभी हो जाएगी क्योंकि दोस्तों मैं 2-3 दन हो गए मुझे मैं इससे काभी परिशान हूँ अभी दो दिनों से मैं इसमें जो मैडिसें यूज कर रहा हूं वह आपको मैं बता देता हूं जिससे कि आपको या आपके फैमिली में अगर किसी को भी यह समस्या हो रही है तो प्लीज यह आप मैडिसें इसको इस्तमाल जरू कराएं तो इसमें जो ड्रॉप यूज करनी है वह दोस्तों है पाइरी मॉंट डिया है यह आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यह अपडिसी कंपनी का है और 99 रुबी जिसकी MRP आप इसकी द डिसतर में आप 0DL SP टाबलेट और यह लिवोटरिजिन 5MG यानि कि वनॉल के नाम से आती है लिवो डिक की नाम से आती है जिसमें आपको लेवो डिजिन 5M ने वह आप ले सकते हैं तो आपको यह 0DL SP आपको सुभे साम दिन में दोवाल लेनी है लिवो डिड़ आपको सि अलर्जी बगरा है या चिंग की समस्या वो ठीक करेगी और आपको पाइरिमोंड डियाप या कोई भी मॉक्सी सेट अप है ना ही कुछ है या आप देख सकते हैं मैं अपनी छत पर बैठा हुआ हूँ वहाँ पर आपको ये बना के दे रहा हूँ तो आप इसको एजे ब्लॉक की तरह भी ले सकते हैं तो चलिए दोस्तों मिलेंगे जल्दी ही एक और नए वीडियो में तब तक के लिए नम प्रश्कार